हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है Makeup by kudrat में और मैं हूं आपकी दोस्त कुदरत कौर। तो आपको टाइटल से पता चल ही गया होगा कि आज मैं किस टॉपिक पर बात करने वाली हूं। आज मैं बात करने वाली हूं Menstrual cup के ऊपर। आप में से बहुत सारे लोगों को पता भी होगा और यूज़ भी कर रहे होंगे, लेकिन मैं आपको आज इसको सही तरीके से कैसे यूज़ करना है वो बताऊंगी और कैसे यूज़ करना है, कब यूज़ करना है, कैसे Remove करना है, ए टू जेड आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में दूंगी और मैं अपना एक्सपीरियंस जो है वो भी आपके साथ शेयर करूंगी, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप एक जेंट्स हैं, बॉय हैं, तो आप मेरी इस वीडियो को अपनी गर्लफ्रेंड या आप अपनी वाइफ के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। तो अगर आप इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं इस Menstrual cup के ऊपर तो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि अगर आप कोई भी पॉइंट मिस कर जाएंगे तो हो सकता है जब आप इस वीडियो को देखने के बाद इस कप को यूज़ करें तो आपको कुछ चीज़ें समझ में नहीं आए। तो इसलिए आप कोई भी आ, कहीं भी वीडियो को स्किप किए बिना एंड तक वीडियो को देखिएगा। तो ये जो Menstrual cup होता है कुछ इस तरीके का होता है। आपको पता है पीरियड के टाइम हम लोग जो है वो पैड्स यूज़ करते हैं या टैम्पॉन वगैरह यूज़ करते हैं। तो अब ये वाला यूज़ लोग करने लग गए हैं, बहुत सारे लोग इसको यूज़ भी करते हैं। तो ये जो है वो इस तरीके का होता है, तो इसको इसकी वजह से जो है वो कप कहा जाता है। ये बहुत ही सॉफ्ट होता है, सिलिकॉन का होता है, ऐसे रबर जैसा है। देखिए आप देख सकते हैं बड़ी ही आसानी से ये मूव हो जाता है, फोल्ड हो जाता है, आराम से आप इसको बेंड कर सकते हैं। तो हाँ जी, आप डर रहे होंगे कि ये इतनी बड़ी चीज़ हम अपनी बॉडी के अंदर जो है वो कैसे इंसर्ट करेंगे, ठीक है। डर तो लगता है ना, मुझे भी लगा था, वो तो नेचुरल है। कोई भी ऐसी चीज़ हो, वो भी ऐसी जगह पर इंसर्ट करनी हो जो हमारा एरिया बहुत ही सेंसिटिव होता है, तो नॉर्मल से भी ज़्यादा डर लगता है, है ना, मुझे भी लगा था। बट आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही आसानी से जो है आपके उस एरिया में जो है वो फिट हो जाता है, ठीक है। तो इसका गाइस जो बॉक्स वगैरह है ना, कार्डबोर्ड का था, वो मैं थ्रो कर चुकी हूँ, मैंने नहीं संभाला था क्योंकि मुझे ऑलमोस्ट सिक्स मंथ्स हो चुके हैं इसको यूज़ करते हुए। और यकीन मानिएगा मैं इसको यूज़ करके ना बहुत खुश हूँ, ठीक है। पहली बात तो ये है कि आप अपने जो पैसे हैं वो बचा सकते हैं। आप एवरी मंथ पैड्स को बाय करने के लिए, टैम्पोन वगैरह को बाय करने के लिए बहुत सारे पैसे जो हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। और आपको पता है जो पैड्स वगैरह होते हैं वो भी थ्री टू फोर आवर्स आपको चेंज करने ही चाहिए, नहीं तो उसके साथ भी आपको बहुत सारी बीमारियां लग जाती हैं। उनके ऊपर मैं अपनी आगे आने वाली वीडियोस में बात करूंगी, आपको ज़रूर बताऊंगी। लेकिन अब हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में ओनली इस कप के बारे में।
तो इस कप को गाइस आप 10 साल तक भी यूज़ कर सकते हैं, 10 साल कम नहीं होते हैं। तो आप सोच सकते हैं कि आप कितना पैसा अपना जो है वो बचा सकते हैं, ठीक है। तो इंडिया में या कहीं भी आई थिंक अलग-अलग जो कंपनीज हैं वो इसको बनाती हैं और अलग-अलग ही इसका प्राइस होगा। और ये दो साइजेस में आता है और आप अपने अकॉर्डिंग जो आपको साइज़ चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप इसको परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही सिलिकॉन बेस है, बहुत सॉफ्ट है। तो अब आपके माइंड में ये सवाल आएगा कि क्या हम इसके साथ एक्टिविटीज़ कर सकते हैं? जी हाँ, आप एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। अगर आप डांस करते हैं, साइकिलिंग करते हैं, कुछ भी एक्सरसाइज वगैरह करते हैं, कोई भी आप एक्टिविटी करते हैं, तो आपको इससे कोई भी प्रॉब्लम जो है वो नहीं होगी, ठीक है। उसके बाद आपके मन में ये सवाल आएगा कि क्या जब हम इसे हम यूज़ करेंगे तो क्या हमें स्पॉटिंग हो सकती है? जी नहीं, इसके साथ आपको कोई भी स्पॉटिंग जो है वो नहीं होगी। बट हाँ, अगर आपको लगता है, थोड़ा डर लगता है, तो आप पैंटी लाइनर्स जो होते हैं उनको यूज़ कर सकते हैं जस्ट फॉर अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए, अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं तो, ठीक है। तो देखिए, अगर आप बाहर भी जा रहे हैं, ट्रैवल भी कर रहे हैं, तो आपको पैड्स वगैरह भी जो है वो उठाने की ज़रूरत नहीं है। मुझे पता है वो बहुत ही ज़्यादा एम्बेरसिंग होता है अगर हमारे साथ कोई जेंट्स होते हैं। कई बार हमारा जो हैंडबैग है कुछ चीज़ें निकालनी पड़ जाती हैं तो पैड्स सामने आ जाते हैं या निकालने पड़ते हैं, मतलब कुछ भी है निकालने पड़ते हैं, तो हम अनकंफर्टेबल सा होते हैं अगर हमारे साथ कोई जेंट्स ट्रैवल कर रहे होते हैं। तो अगर आप ये यूज़ करेंगे तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है आपको। जहाँ भी जाएंगे, जहाँ भी आप वॉशरूम में जाएंगे तो आप आसानी से इसको Remove करके, ठीक है, Remove कर सकते हैं आसानी से। तो इसको आपको जो है इंसर्ट किस तरीके से करना है तो आप देख सकते हैं, इस तरीके से आपको इसे एक फोल्ड देना है, उसके बाद एक और फोल्ड देना है इसको, ठीक है। तो आपको पता ही है गाइस कि आपको इसे कहाँ पर इंसर्ट करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लें, आराम से आपको अंदर पुश करना है इसे, ठीक है। तो ये, ये देखिए खुल गया। तो अपने आप ही जब ये अंदर चला जाएगा, फिट हो जाएगा, तो ये ओपन हो जाएगा और आपको ये पॉप की आवाज़ भी आएगी, तो जिससे आपको पता चल जाएगा कि ओपन, अ, जो है वो अंदर जाकर हो गया है, ठीक है। लेकिन आप इसको अच्छी तरह से एडजस्ट कर लें, ठीक है। अगर आप इसको यूज़ कर रहे हो तो आपको बिल्कुल भी डिस्कम्फर्ट है वो नहीं फील होना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कोई पेन या कुछ हो रहा है तो अगेन से थोड़ा सा आप इसको एडजस्ट कर लें तो ये ठीक हो जाएगा। हाँ जी, हो सकता है फर्स्ट या सेकंड बार इस चीज़ का जो इसकी टेल है ना, इसकी वजह से आपको थोड़ा सा लगे कि कुछ है अंदर, बट अदरवाइज पेन या डिस्कम्फर्ट वगैरह ऐसा जो है वो कुछ भी आपको फील नहीं होगा। बिल्कुल फ्री होंगे और आसानी से चल सकते हैं, उठ बैठ सकते हैं, काम कर सकते हैं। मैं इसको यूज़ करके बहुत खुश हूँ। मुझे पता ही नहीं चलता Periods जो हैं वो, मतलब फील ही नहीं होता कि मैं Periods में हूँ, ना ही मुझे कोई डर लगता है।
सपोर्टिंग का, मतलब किसी चीज़ का मैं बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हूँ इस चीज़ के साथ बैठने में, उठने में। तो अभी इसको Remove कैसे करना है, ठीक है, तो आ, इस तरीके से ये होगा। तो बड़ी ही आसानी से आप जब पुल करेंगे ना, बड़ी ही धीरे धीरे पुल करें, ठीक है। तो पुल करने के बाद जो भी आपका पीरियड होगा उसको आराम से आप टॉयलेट में जो है फ्लश कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके साथ आपके मन में एक और सवाल आएगा कि क्या हम इसके साथ पी कर सकते हैं, क्या इसके साथ टॉयलेट कर सकते हैं? जी हाँ, कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। आपको कोई भी प्रॉब्लम इससे क्रिएट नहीं होगी। हाँ, लेकिन अगर आप टॉयलेट वगैरह जा रहे हैं, थोड़ा सा अगेन इसको आप, अगर आपको लग रहा है तो एडजस्ट कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपको इसके साथ कोई भी प्रॉब्लम जो है वो नहीं होगी। मुझे भी फर्स्ट टाइम ऐसे लग रहा था कि मैं वॉशरूम में जा रही थी तो मुझे लग रहा था कि पता नहीं जो पी है मैं कर पाऊँगी नहीं कर पाऊँगी, क्या होगा, इसके अंदर ना चला जाए पी, बट ऐसा कुछ भी नहीं था, ठीक है। क्योंकि जो पी करने का एरिया होता है और हमारा पीरियड का एरिया होता है, दोनों दोनों वो सेपरेट होते हैं, तो बड़ी आसानी से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये भी बता दूं आपको कि ये हमारी बॉडी के अंदर होता है तो हमें पता नहीं चलता कि इसको किस टाइम पे Remove करें, ये फिल हो गया होगा या नहीं, क्योंकि अगर हम पैड्स यूज़ करते हैं तो हमें पता चल जाता है कि अब टाइम है पैड को चेंज करने का। तो ये मैं बताती हूँ ये मैं बताती हूँ कि आपको कैसे पता चलेगा। अगर आपको हैवी Periods आते हैं ना तो आपको इसे कुछ घंटों के बाद वॉशरूम में जाकर चेक कर लेना है, ठीक है। अगर आपके Periods जो हैं वो कम हैं, आपको पता है अब मेरे Periods आज जो हैवी नहीं है, तो आप इसको 12 घंटे के लिए अंदर रख सकते हैं, बार बार चेक करने की ज़रूरत नहीं है। आपको जो स्क्वाट पोजीशन होती है ना, उस पोजीशन में आपको बैठना है, जैसे पैरों के बाहर हम बैठते हैं ना नीचे, उस तरीके से आपको नीचे बैठना है और इंसर्ट करना है। इसके बाद बात आती है कि कुछ लोग होते हैं, कईयों को प्रॉब्लम हो जाती है कि वो नीचे नहीं बैठ सकते हैं, तो उनको क्या करना है, उनको टॉयलेट में जाना है। वॉशरूम में जब जाएंगे वो तो समझ लें कि ये सीट है हमारी, ये टॉयलेट है, ये हमारी लेग्स हैं दोनों, ठीक है। एक जो हमारी लेग है तो आपको सीट पर रख देनी है ऐसे, एक लेग जो है आपकी वो फ्लोर पर रहेगी इस तरीके से। तो ये जो एरिया है जहाँ आपको इसे इंसर्ट करना है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। जब जब ये ओपन हो जाएगा तो बड़ी ही आसानी से आप इसको इंसर्ट कर सकते हैं। उसके बाद बात आती है कि जब आप इसे इंसर्ट कर रहे हों तो अपने आप को स्क्वीज़ ना करें, डर ना, मतलब डर ना फील करें, स्क्वीज़ ना करें, क्योंकि जितना आप स्क्वीज़ करेंगे ना तो उतना ही आपको इंसर्ट करने में थोड़ा सा अनकंफर्टेबल जो है वो फील होगा। अगर आप अपनी बॉडी को बिल्कुल फ्री करके इसको इंसर्ट करेंगे तो एक सेकंड में ये अंदर चला जाएगा। और उसके बाद गाइस बात आती है कि आप इसको जो है कैसे वॉश करें, ठीक है। आप इसको इंटीमेट जो वॉश आता है उनके साथ भी वॉश कर सकते हैं, जब आप यूज़ कर लें वॉश करें, या आप इसको स्टेरिलाइज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इंसर्ट करने से पहले आप इसको वॉश करें अच्छी तरह से, अपने हाथों को वॉश करें, अपने उस एरिया को अच्छी तरह से वॉश करें। और आपके अगर लॉन्ग नेल्स हैं तो थोड़ा उनको ध्यान से इंसर्ट करें ताकि आपको उस एरिया को हर्ट ना करे, ठीक है। तो अगेन जब आपके Periods ख़त्म हो जाएं तो अगेन आप इसको वॉश करके एक कंटेनर में अच्छी तरह से एयरटाइट कंटेनर में आप इसको बंद करके रख सकते हैं और यूज़ करने से पहले फिर से वॉश करें और फिर आप इसको नेक्स्ट टाइम के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और हाँ गाइस, अगर आपको डर लगता है कि ये जो कप है वो इंसर्ट कैसे होगा तो आपको डरने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। जो मैंने चीज़ें बताई हैं वीडियो में आपको उसे फॉलो करना है। तो बाकी ये बात है कि आपको पता है वो वाला हमारा एरिया जो होता है वो फ्लेक्सिबल होता है, तो आपको इसे इंसर्ट करने में कोई भी प्रॉब्लम जो है वो नहीं होगी, आप आसानी से इसको इंसर्ट कर सकते हैं। तो गाइस ये Menstrual cup देखिए ना कितना फ़ायदे का है, है ना फ़ायदे का, कितने पैसे भी बचाएगा और आपको कंफर्टेबल भी रहेगा, बिल्कुल भी फील नहीं होगा कि आप Periods में हैं। कुछ भी एक्टिविटी करने में भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और कितने पैसे आप बचा रहे हैं अपने, आपको पता है ना। तो 10 साल में आप अगर अपने पैड्स की काउंटिंग करें कि मंथली आप कितना परचेज करते हैं और साल में कितने पैसे जो हैं वो खर्च करेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग अगर आप इसको परचेज कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं कितने पैसे आपके बच जाएंगे। तो मैं इसको यूज़ करके जो है वो बहुत खुश हूँ, इसको परचेज करके बहुत खुश हूँ। I am very much happy with this product, ठीक है। तो आप भी अगर यूज़ करना चाहते हैं तो ज़रूर यूज़ कीजिएगा और आपके जो एक्सपीरियंस है ना मेरे साथ नीचे ज़रूर शेयर करना। और हाँ, अगर आप पहले ही इसको यूज़ कर रहे हैं तो आपका एक्सपीरियंस कैसा था, कैसा रहा और कैसा आपको अब है, तो वो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, और आप कौन सी वीडियो मेरे चैनल पर देखना चाहते हैं वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा गाइस, मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बोलिएगा। और मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो see you guys in my next video, until then take care, bye bye, love you all.